अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Amna and Asim. और आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो work from home से रिलेटेड है। जी हाँ, work from home आप घर बैठे किस तरह कमा सकते हैं, बहुत ही वास्ट टॉपिक है और साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिस तरह की अनस्टेबिलिटी चल रही है पाकिस्तान में, तो ये तो आजकल बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक बन गया है। आज मैं शेयर करने वाली हूँ ऐसे फाइव side hustle ideas, बहुत ही ईजी आइडियाज़ हैं जो कोई भी स्टार्ट कर सकता है घर बैठे। और मैं ख़ास साथ में जो है उनके एग्जाम्पल्स भी देने वाली हूँ जो मैंने ख़ुद मैंने बिजनेसेस देखे हैं जो ग्रो कर रहे हैं, जो ऐसे काम कर रहे हैं और घर बैठे कमा रहे हैं। तो let's discuss five side hustle ideas. सबसे पहले हम इस टर्म की मीनिंग समझते हैं कि what does side hustle means. तो side hustle की जो टर्म है उसकी मीनिंग ये है कि a side hustle is any type of employment undertaken in addition to one full time job. ये तो उनके लिए हो गया जो फुल टाइम जॉब कर रहे हैं, इसको स्किप करते हैं। लेकिन जो मदर्स और स्टूडेंट्स के लिए ये टर्म की मीनिंग हुई वो हुई फ्रीलांसिंग, कि आप अपना पैशन से जो है पैशन जिस काम का है उससे आप अर्न करने लग जाएं घर बैठे, तो उसको side hustle बोला जाता है। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल कुकिंग हो गया, बेकिंग हो गया, आर्ट वर्क्स हो गए, पेंटिंग्स, कैलीग्राफी, अगर ये आपका पैशन है और आप शौकिया ये करते हैं, लेकिन अगर आप इससे अर्न करने लग जाएं घर बैठे तो इसको side hustle बोलते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे फाइव side hustle ideas और साथ में हम उनके एग्जाम्पल्स भी देखेंगे कि कौन हैं जो ऐसे काम कर रहे हैं और उससे बहुत अच्छा अर्न कर रहे हैं और ग्रो कर रहे हैं। तो let's get started. तो सबसे पहला आइडिया जो है वो है होममेड फूड और बेकिंग बिजनेस। बहुत सारी फ़ीमेल स्टूडेंट्स को बेकिंग का शौक़ होता है और मदर्स को बेकिंग का शौक़ होता है। साथ में जो है हाउस वाइफ्स और मदर्स बहुत मज़े का खाना बनाती हैं जो सभी तारीफ़ करते हैं जो भी खाते हैं। तो उसको आप आराम से उस स्किल को, उस एबिलिटी को आप उसको अर्निंग के लिए यूज़ कर सकती हैं। बहुत सारी मल्टीपल ऐप्स हैं जहाँ पे आप अपने आप को रजिस्टर करवा के वहाँ पे अपना फ़ूड बेच सकती हैं। फॉर एग्जांपल फूड पांडा हो गया, होम शेफ़ जो उनकी है कैटेगरी। अगर आप किसी को कमीशन या आ, अपनी परसेंटेज नहीं देना चाहती तो ख़ुद सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाएं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, और वहाँ पे अपनी सेलिंग आराम से कर सकती हैं। मेरे पास ख़ुद बहुत सारे पेजेस हैं जो मैंने देखे हैं इंस्टाग्राम पे जो आराम से अपना बिज़नेस कर रहे हैं और अर्निंग कर रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे आपको बिजनेसेस दिखाती हूँ, पेजेस दिखाती हूँ जिनकी अर्निंग हो रही है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा फ़र्स्ट पेज है वो है फ़ातिमा किचन एट के नाम से, ये इंस्टाग्राम पे है। इनके फ्रोज़न फ्राइड आइटम्स इनकी मेन स्पेशलिटी है और चटनी और इस तरह की चीज़ें भी ये हैं। तो बहुत लोग इसको प्रेफर करते हैं, बहुत ऑर्डर्स आते हैं इन सब आइटम्स के लिए। लंच बॉक्सेस के लिए लोगों को चाहिए होता है, टिफ़िन के लिए, तो लोग इसको ऑर्डर करते हैं। तो आप इस तरह के पेज बनाएं जिसकी डिमांड हो। जैसे कि दूसरा है शेफ़ इन द हेड, इन्होंने भी इसी तरह के आइटम्स रखे हुए हैं। अदर देन दैट अगर आपको बेकिंग का शौक़ है, स्टूडेंट्स हैं उनको बेकिंग का शौक़ है, तो आप केक बेकरी का पेज बनाएं, बैटर एंड बाटर, और लोग जो है वो होम शेफ़ से ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि जो है बेकरीज़ जो बड़ी बेकरीज़ हैं नाम वाली, उनके बहुत रेट ज़्यादा होते हैं, तो लोग इनको ऑर्डर ज़रूर देते हैं। मैं पर्सनली भी मैंने भी जितने केक्स अपने बच्चों के बनाए हैं, मैंने इन लोग को ऑर्डर दिया क्योंकि इनकी बहुत अच्छी क्वालिटी होती है और रेट्स भी मिनिमम होते हैं, तो ऑर्डर्स आते हैं। तो अगर आपके पास ऐसी स्पेशलिटी है तो आपको ज़रूर यूटिलाइज़ करनी चाहिए। ओके, और सेकंड जो ऑप्शन आता है हमारा वो आता है ट्यूटरिंग। Side hustle में ट्यूटरिंग बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपको पता है कि ये आपका फेवरेट सब्जेक्ट है और आप ये किसी और को भी सिखा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, तो वाई नॉट, आप इससे बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। और ये बहुत ही बेनिफिशियल जो है side hustle है, बहुत ही बेनिफिशियल जॉब है कि आपसे रिवीजन भी होता रहता है, आप किसी को एजुकेशन सेक्टर में आप किसी को पढ़ा भी रहे हैं, सिखा भी रहे हैं और साथ में आप अर्न भी कर रहे हैं। तो ये तो मैं स्टूडेंट्स को बहुत बोलती हूँ कि ये ज़रूर उनको करना चाहिए स्टूडेंट लाइफ में, ताकि आपको उससे अर्निंग भी होती रहे और आपको बेनिफिट भी मिलता रहे। आपको मैथ्स अच्छा आता है, इंग्लिश अच्छा आता है, जो भी सब्जेक्ट आपको बहुत अच्छा आता है, या आप ओ लेवल्स, ए लेवल्स, किसी भी एक ऐसी क्लास को, प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, जो भी क्लास हो, आप उसको अच्छे से पढ़ा सकें, तो why not give it a try. ये इंस्टाग्राम पेज है, इनके पास भी ये सर्विस अवेलेबल है, ट्यूटरिंग देना ऑनलाइन, और साथ में इंडीड में भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं। और ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, तो आई वुड रियली रिकमेंड कि स्टूडेंट्स इस को अपनाएं और इससे आराम से अर्निंग करें।
थर्ड side hustle आइडिया हमारे पास है आर्ट का। बहुत सारे स्टूडेंट, बहुत सारी फीमेल्स को आर्ट का शौक़ होता है, वो बहुत ही अच्छे आर्टिस्ट होते हैं, बट उनको पता नहीं होता है कि वो इस टैलेंट को इससे अर्न कैसे कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी है, आपके पास तो ऐसा टैलेंट है जो लोगों को बहुत पसंद आता है। आप कैलीग्राफी करें, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट हो या किसी भी तरह का आर्ट हो, आप उसका इंस्टाग्राम पेज बनाएं, सोशल मीडिया फेसबुक पेज बनाएं या यूट्यूब चैनल बनाएं और आप उससे अर्न कर सकते हैं आराम से। यहाँ तक कि ये एक ऐसी चीज़ है जिससे आप मल्टीपल ऑफ प्लेटफॉर्म से मल्टीपल तरीके से अर्न कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने एक आर्ट का इंस्टाग्राम पेज बनाया है जहाँ पे आप उस पीस को सेल कर रहे हैं, जहाँ पे कस्टमर्स ऑर्डर करते हैं, आप उसको डिलीवर करते हैं। ये तो एक तरीका हो गया, जैसे कि यहाँ पे आप बहुत सारे ऑप्शंस देख रहे हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि जो आर्ट पीस आप बना रहे हैं उस पूरे प्रोसेस को अगर आप रिकॉर्ड कर लें और उसको आप मल्टीपल ऑफ प्लेटफॉर्म्स पे उसकी वीडियो अपलोड करें। फॉर एग्जांपल फेसबुक हो गया, यूट्यूब हो गया, अपना एक आर्ट चैनल बनाएं जहाँ पे आप जो आप आर्ट पीस बना रहे हैं वो आप सेल तो कर रहे हैं, लेकिन उसके पूरे प्रोसेस को रिकॉर्ड करते हुए आप उसकी वीडियो भी अपलोड कर रहे हैं, तो आपके बहुत चांसेस हैं कि आप ग्रो करें। साथ में आप जो है आपको वहाँ से कस्टमर्स भी मिलेंगे मल्टीपल ऑफ प्लेटफॉर्म से, और अगर वो ग्रो हो जाता है और मोनेटाइज हो जाता है तो आपको वहाँ से अर्निंग भी शुरू हो सकती है। तो दोनों प्लेटफॉर्म्स जो हैं, यूट्यूब हो गया और फेसबुक हो गया, वो मोनेटाइज होने के बाद अर्निंग दे रहा है, तो आप इस तरह से भी अर्निंग कर सकते हैं। साथ में आप मल्टीपल ऑफ प्लेटफॉर्म्स पे पोस्ट करेंगे तो आपको मल्टीपल कस्टमर्स आएंगे, आपकी रीच होगी, आपकी ऑडियंस होगी, तो आपकी जो है
कलेक्शन की सेलिंग भी बढ़ेगी। तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स के लिए, हाउस वाइफ्स के लिए, फीमेल्स के लिए कि वो अपने टैलेंट को, आर्ट पीसेस को इस तरह से सेल करें और मल्टीपल तरीके से उसको एडवर्टाइज़ भी करें, मल्टीपल तरीके से उससे अर्निंग भी कर सकती हैं।
Here comes the sun.
तो ये तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने सारे मेरे पास बहुत सारे इंस्टाग्राम पे पेजेस हैं मेरे पास, जो कि मैंने ख़ुद रिव्यू भी दिया है और मैंने देखा है कि उनका वर्क बहुत अच्छा चल रहा है और ख़ास तौर पे ज़्यादातर इसी तरह से कमा रहे हैं। आजकल रेजिन आर्ट्स भी बहुत इन है, लोग इसकी जो है होम डेकोर बहुत शौक़ से लेते हैं, खूबसूरत लगता है। इसमें कैलीग्राफी भी आ गई है अब, इसकी ट्रेज़ मिल रही हैं, इसकी क्लॉक्स मिल रही हैं, तो ये भी आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है या बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं है और आप आराम से आप आराम से घर बैठे इससे अर्निंग शुरू कर सकते हैं। कोई भी बहुत ज़्यादा स्पेस की भी ज़रूरत नहीं होती है या कोई बहुत ज़्यादा सेटअप की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो वेरी मिनिमल कॉस्ट पे, बहुत ही <clears throat> मिनिमल कॉस्ट पे आप आराम से इससे अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ऐसा टैलेंट है तो गिव इट अ ट्राई। ओके, इसमें अब हमारे पास फोर्थ आइडिया आता है, वो आता है कंटेंट क्रिएशन का। आप खुद देखते हैं इतने सारे यूट्यूबर्स हैं, इंस्टाग्रामर्स हैं, टिकटॉकर्स हो गए, कितने ज़्यादा वो अर्न कर रहे हैं सिर्फ ब्रांड से कोलैबोरेट करके, उनकी ही चीज़ें यूज़ करके, उनके रिव्यूज़ देके वो अर्न करते हैं। तो ये काम आप भी कर सकते हैं। इसमें कोई भी साइंस नहीं है या कोई भी बहुत टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत नहीं होती है। सिंपली आपको जो है एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चाहिए होता है जो पब्लिक हो, प्राइवेट नहीं हो, जो पब्लिक हो, जिसकी सेटिंग पब्लिक हो, और वहाँ पर आप जो है different type of contents post करें, वीडियो कंटेंट्स हो या रिटन कंटेंट्स हो। इसी तरह आप यूट्यूब पे देखते हैं कि यूट्यूबर्स इतने अच्छे से अर्न कर रहे हैं, मोनेटाइज हो जाते हैं उनका चैनल आराम से अगर उनका कंटेंट अच्छा हो तो आप भी ऐसे व्लॉगिंग कर सकते हैं, प्रोडक्टिव व्लॉग्स बनाएं या ट्यूटोरियल्स हो गई। आप जिस तरह मैंने पहले बताया कि आर्ट की व्लॉग्स हो सकते हैं, फूड व्लॉग्स हो सकते हैं, जो आप कुकिंग जो आप कर रहे हैं, जो बिज़नेस आप कर रहे हैं फूड का, उसको आप पूरा रिकॉर्ड कर दें अगर उस प्रोसेस को, तो आप उसको वीडियोज़ भी डाल के उससे भी अर्न कर सकते हैं। साथ में अगर आप गेमर हैं, आपको गेम खेलना पसंद है, तो आप उसकी भी वीडियो बना के डाल सकते हैं। तो मतलब जिस चीज़ का भी आपको पैशन हो, अगर आप उसकी वीडियो बना के मल्टीपल ऑफ प्लेटफॉर्म्स में डाल दें और अगर वहाँ पे आप ग्रो हो जाएं तो आप उससे आराम से अर्न कर सकते हैं। फिफ्थ side hustle आइडिया हमारे पास आता है, वो आता है कंटेंट राइटिंग का। जो कंटेंट राइटर्स ज़्यादातर हायर होते हैं वो होते हैं फ्रीलांसर्स ही या work from home ही उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो अगर आपको कंटेंट राइटिंग का शौक़ है और आपकी राइटिंग एबिलिटीज़ अच्छी हैं, बिकॉज़ आप स्टूडेंट हैं और आपकी क्वालिफिकेशन ऐसी है, तो आप कंटेंट राइटिंग के थ्रू भी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं, वो भी घर बैठे। Work from home होता है कंटेंट राइटिंग का और ये कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो बहुत मल्टीपल ऑफ कंपनीज ऑफ़र करती हैं। आप इंडीड पे बहुत सारी जॉब्स आपको ऐसी मिल जाएंगी जो आपको होम बेस होंगी और आपकी ख़ुद की टाइमिंग के अकॉर्डिंग होंगी और आप उससे अच्छी अर्निंग कर सकते हैं।
तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। इसमें मैंने पांच side hustles ideas share करे हैं जो बहुत ही बेसिक हैं और बहुत ही आसान है, तो कोई भी उसको कैरी ऑन करके अर्निंग कर सकता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ये हेल्पफुल होगी आपके लिए। तो बेसिकली ये मेरी पहली वीडियो थी इस टॉपिक के बारे में, लेकिन मैं एक्स्ट्रा इनकम और work from home के बारे में और भी वीडियोस बनाऊंगी और साथ में कुछ ऐप्स के बारे में भी डिस्कस करूंगी जिसके थ्रू आप आराम से घर बैठ के अर्निंग कर सकते हैं और जिसके थ्रू आपको बहुत हेल्प मिलती है। तो आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर कमेंट करें। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़, टिल दी नेक्स्ट टाइम।